So hi friends, good afternoon. आज हम लोग वॉरेन हेस्टिंग खत्म करके आगे बढ़ने वाले हैं और हम Lord Cornwallis की बात करेंगे, जो कि अगले गवर्नर जनरल थे बंगाल के, ठीक है। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इनके टाइम पे काफी कुछ हुआ, रिफॉर्म्स और वॉर्स और ट्रीटीज तीनों की बात होगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका टेन्योर था 1786 से लेके 1793, ठीक है, तो इसकी बात करेंगे। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स एक छोटी सी बैकग्राउंड पहले बता दूं मैं आपको, फिर इनके रिफॉर्म्स की बात करूंगा। रिफॉर्म्स हर एंगल से, एडमिनिस्ट्रेटिव, जुडिशियल, पुलिस रिफॉर्म, सबकी थोड़ी बैकग्राउंड सुन लें इनकी कि पूरी कहानी क्या थी, इनकी इंट्रोडक्शन, और फिर शुरू करते हैं। ये बहुत ही इन्फ्लुएंशियल और एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से आते थे, मतलब अच्छे खासे परिवार से थे। जो प्राइम मिनिस्टर थे उस समय ब्रिटेन के पिट्स, उनके दोस्त थे कॉर्नवालिस, ठीक है। और जो अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुई थी उसमें भी लड़े थे ब्रिटेन की तरफ से। उस लड़ाई के बाद जब ये वापस आए तब उनको इंडिया भेजा गया as governor general of Bengal, ठीक है। तो इनकी कहानी थी and he was a very efficient person. इन्होंने काफी चेंजेस, रिफॉर्म्स करे, उन सबकी हम लोग बात यहां पे करेंगे, समझ गए आप। तो ये बैकग्राउंड थी जिससे इनकी एंट्री होती है। एक बात और, इनको काफी पावर्स दी गई थी ब्रिटेन की तरफ से कि जाओ और जो बड़े चेंज करने करके आओ तुम। For example Pitt's India act आया था कौन से ईयर में, 1784 में। उसमें एक 1786 में अमेंडमेंट करा गया था जिसमें कि जो गवर्नर जनरल वाली काउंसिल होती है ना, उसकी मेजोरिटी को गवर्नर जनरल ओवरकम कर सकता है कुछ केसेस में। तो ये पावर दी गई थी कॉर्नवालिस को कि गवर्नर जनरल वाली जो काउंसिल का मेजोरिटी डिसीजन होता है उसको गवर्नर जनरल ओवरकम कर सकते हैं, वीटो पावर दी गई थी, ठीक है। So this showed the trust which Britain had on Cornwallis, ठीक है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। पहले इनके रिफॉर्म्स की बात करूंगा और एक वॉर की बात करनी है, very important, third Anglo Mysore war, जहां पे Tipu Sultan की बात भी हम लोग करेंगे, ये चीजें जरूरी है। तो पहले रिफॉर्म्स कर ले फिर आगे चलेंगे। बैकग्राउंड समझ गए ना, ओके। चलिए अब आते हैं रिफॉर्म्स पर। सबसे मेजर रोल जो इनका रहा है वो रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, जो प्रशासनिक रिफॉर्म्स करे थे, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने सिविल सर्विस की फील्ड में काफी काम करे और इन्हीं रिफॉर्म की वजह से इनको कहा जाता है he is the father of Indian civil services, ठीक है। चलिए अब ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या कहानी थी। जब ये आए इंडिया तो उन्होंने देखा कि जो ऑफिसर्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, उनको सैलरी बहुत कम मिलती है, पर वो लोग कमीशन और उन सब चीजों से करप्शन भी काफी था, वहां से काफी कमा रहे थे। तो उनको लगा कि ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये क्या सही मानते थे, ये ऐसा बोलते थे कि सैलरी ऑफिसर्स की काफी अच्छी होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए और उनको प्राइवेट ट्रेड अलाउड नहीं होना चाहिए, मतलब साइड के तरीकों से कमाई नहीं होनी चाहिए, जो है सीधी सैलरी जो अच्छी होनी चाहिए। तो उनको लगा कि ऐसा होगा and he was successful in convincing the company, East India Company, कि भाई ऑफिसर की सैलरी बढ़ाओ।
So there was a increase in salary of officers, but हाँ भाई कमीशन बाजी और वो सब बंद कर दिया था और ऑफिसर्स को प्राइवेट बिजनेस करना भी अलाउड नहीं था, पर सैलरी बढ़ा दी थी। ये अच्छा काम किया था, ठीक है। और उन्होंने क्या बोला, he tried very much to make the services efficient. तो ऑनेस्ट और एफिशिएंट लोग आने चाहिए, एफिशिएंसी बढ़नी चाहिए, इसके लिए उन्होंने काफी काम करे। एक और बात, जो ऑफिसर्स की एंट्री होती है उसमें फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए, बेसिस मेरिट होना चाहिए। सो, इन्होंने कोशिश करी कि मेरिट के बेसिस पर ऑफिसर्स आने चाहिए, and this was the birth of Indian civil services. इसलिए इनको उसका फादर बोला जाता है, क्योंकि आज भी देख लीजिए यूपीएससी, स्टेट पीएससी, ज्यादातर सिलेक्शन, ज्यादातर मतलब कि सिर्फ एक तो यूपीएससी वगैरह हो गया, बाकी और कंपनीज पीएसयू वगैरह में हर जगह देखते हैं मेरिट को बेसिस बनाया जाता है, एग्जाम होते हैं, इंटरव्यूज होते हैं, वो सब चीजें। तो मेरिट का जो कॉन्सेप्ट था शुरू यहीं से हुआ था, ठीक है। सो फेवरेटिज्म से नहीं, मेरिट से सिलेक्शन होना चाहिए सिविल सर्वेंट्स का। ये कहानी शुरू करी थी कॉर्नवालिस ने, इसीलिए इनको बोलते हैं फादर ऑफ सिविल सर्विसेज, ठीक है। So who was the father of civil services? Cornwallis, Lord Cornwallis. Important सवाल है फ्रेंड्स। आप देखेंगे हम बहुत सारी बातें हर गवर्नर जनरल नहीं करेंगे, वॉरेन हेस्टिंग के बारे में भी हमने सारी बातें पढ़ी और यहाँ पर भी सारी बातें पढ़ेंगे, बट फिर भी आप देखेंगे जैसे इसके बाद फिर वेलेस्ले आने वाले हैं, सबकी बातें सारे करेंगे, पर कुछ हाईलाइटेड पॉइंट बाहर निकल के आएंगे जिसपे क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है। जैसे इनका एक निकल चुका है, कौन सा point? That he is the father of civil services. तो इन हाईलाइट पॉइंट्स को भी स्पेशल ध्यान में रखना ताकि पूरा भले ही याद ना रह पाए पर इतना तो कम से कम दिमाग में बिना कंफ्यूजन के रह जाए, ठीक है। So he was the father of civil services. एक बात और, मेरिट को बेसिस बनाया, इसके साथ साथ इन्होंने ऑप्टिमाइज भी करी कि सर्विस में जो पोस्ट का नंबर था उसे ऑप्टिमाइज किया कि भाई एक्स्ट्रा पोस्ट को हटाया गया कि ऐस-, ऐसा ना हो कि बहुत सारे लोग और काम कम हो। तो वही जो मिनिमम गवर्नेंस वाली बात थी वो भी थोड़ी उन्होंने पोस्ट का नंबर कम करके संभाला, तो सैलरीज बढ़ाई और पोस्ट का नंबर कम किया, ठीक। So these were the step in the purification and increasing the efficiency of civil services. तो प्यूरिफिकेशन वर्ड का इस्तेमाल होता है, समझ गए एक बात तो ये। अब उसी में एक जरूरी बात ध्यान रखनी पड़ेगी आपको कि सेपरेशन ऑफ पावर जो चीज थी इसके लिए उन्होंने काफी काम किया, ठीक है। अब एक डाउट था, अ, जो अक्सर स्टूडेंट्स में आता है, हमें भी कमेंट सेक्शन में पूछा गया था कि, अ, सेपरेशन ऑफ पावर पहले इन्होंने क्या किया बताऊं, फिर मैं उस डाउट पे आता हूं, that is important doubt. इन्होंने जो ब्रांचेस होती हैं, जो बहुत सारी वर्किंग की ब्रांचेस होती हैं, उन ब्रांचेस को सेपरेट किया, उनकी फंक्शनिंग को सेपरेट किया, उनकी पावर्स को अलग किया, सेग्रीगेशन किया। सो कमर्शियल, जुडिशियल और रेवेन्यू, सो बेसिकली अलग-अलग सेगमेंट्स को आपस में अलग किया, there was separation of power. अब ध्यान दीजिएगा, यहां पे एक डाउट निकल के आता है। अब कई लोग ये बोलते हैं कि जो रेवेन्यू और जुडिशरी का सेपरेशन है वो तो वॉरेन हेस्टिंग ने भी किया था। हाँ बिल्कुल किया था, उन्होंने रेवेन्यू वाला काम अलग किया था और जुडिशरी में उन्होंने कोर्ट्स बनाए थे। पर एक बात ध्यान रखिएगा, रेवेन्यू कलेक्ट करने के लिए उन्होंने कलेक्टर्स को अपॉइंट किया था हर डिस्ट्रिक्ट में, जो सिस्टम आज भी फॉलो होता है। कलेक्टर्स रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, पर ध्यान रखिए फ्रेंड्स, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दो कोर्ट्स होती थी, एक सिविल कोर्ट, एक क्रिमिनल कोर्ट। ठीक है, मैं एपेलेट कोर्ट की बात नहीं कर रहा जो हायर लेवल पे थी, निजामत और सादर, वो, अ, क्या कहते हैं, सादर निजामत और जो दो कोर्ट्स है ना, मैं उनकी बात नहीं कर रहा अभी, यहाँ पर भी देखेंगे आप, दीवानी और निजामत, मेन वाली कोर्ट्स की बात नहीं कर रहा, हाईएस्ट वाले की, मैं डिस्ट्रिक्ट वाले की बात कर रहा हूँ। तो मुझे बात बताइए कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सिविल कोर्ट थी उसको हेड कौन करता था, याद करिए, कलेक्टर। और कलेक्टर रेवेन्यू वाला काम भी करता था। तो वहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर हुआ जरूर था जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव या रेवेन्यू फंक्शंस में, बट पूरा इफेक्टिव नहीं था, because वो कलेक्टर रेवेन्यू वाला काम भी कर रहा है एज अ कलेक्टर, बट वो इंसान सिविल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो उसको भी हेड कर रहा है। ये परफेक्ट डिवीजन कॉर्नवालिस ने किया था। कैसे, ये स्टेटमेंट पढ़ लो। Collectors were deprived of judicial powers. तो जो कलेक्टर पहले रेवेन्यू वाला काम भी कर रहा था और जुडिशरी में सिविल वाला काम भी कर रहा था, उसकी जुडिशियल पावर हटा ली गई है। अब कलेक्टर सिर्फ एक काम करेगा, कौन सा काम? वो सिर्फ रेवेन्यू कलेक्शन वाला काम करेंगे। जुडिशियल पावर के लिए डिस्ट्रिक्ट जज का अपॉइंटमेंट हुआ, तो जो बाद में बताऊँगा मैं आपको अभी। समझ गए आप? इसीलिए सेपरेशन ऑफ पावर के लिए नाम हर समय कॉर्नवालिस का लिया जाता है, because collector level पे जो दो काम साथ में हो रहे थे उनको भी इसने अलग किया। आप कलेक्टर के पास कोई जुडिशियल पावर नहीं है, वो किसके पास होगी? डिस्ट्रिक्ट जज के पास। समझ के वो मैं सेकंड वाले पार्ट में भी बताऊँगा आपको। और कलेक्टर सिर्फ कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू वाला काम करेगा। आप समझे ना, this was the concept of separation of power. समझ गए? ये बाद में स्ट्रक्चर काफी चेंज हुआ धीरे धीरे, अभी कुछ अलग स्ट्रक्चर चल रहा है, बट मैं उस टाइम की आपको इनिशियल बात कर रहा हूँ। Now are you clear? तो इसलिए सेपरेशन ऑफ पावर का भी इनिशिएटर कॉर्नवालिस को माना जाता है, और फादर ऑफ सिविल सर्विस के लिए भी किसका नाम लिया जाता है? कॉर्नवालिस का। बात समझ गए? चलिए, तो ये थे administrative reforms. Last point friend, special ध्यान रखना, कलेक्टर से जुडिशियल पावर छीन ली गई थी, बाद में फिर कुछ टाइम बाद वापस आई, पर फिलहाल छीन ली गई, ठीक है। चलिए अब आते हैं जुडिशियल रिफॉर्म्स। सो इसमें भी उन्होंने काफी चेंजेस करे। अब जुडिशियल स्ट्रक्चर पूरा क्या था कॉर्नवालिस के टाइम पे, उसकी हम बात कर लेते हैं। काफी सिमिलरिटी दिखेंगी आपको as compare to Warren Hastings, but काफी चेंजेस भी दिखेंगे। थोड़ा फोटो छोटा कर लूँ, हाँ आप स्टार्ट करते हैं। Please see carefully the judicial structure during the time of Cornwallis. देखिएगा सबसे टॉप पे क्या था, देयर वर टू कोर्ट्स, एक सिविल के लिए और एक क्रिमिनल, जो कहां ऑपरेट करती थी? कैलकाटा में। तो सिविल की कोर्ट का नाम था सादर दीवानी अदालत, the keyword is Diwani, and criminal वाली कोर्ट को बोलते थे सादर निजामत अदालत, Nizamat is the keyword. Calcutta में ऑपरेट करते थे। Both these courts were presided by Governor general and his council, governor general and his council दोनों को प्रेसाइड करते थे। प्लस अब थोड़ा नीचे आ जाते हैं, प्रोविंशियल लेवल पर भी कोर्ट ऑफ अपील थे, जैसे हमारे अभी हाई कोर्ट होते हैं ना, उस तरह के। So there were four provincial court, provinces मतलब जैसे कि आप मान सकते हैं कि हाई कोर्ट के लेवल की चीज। So there were four provincial courts of appeal. कहां कहां थे ये नाम, ये चारों जगह के नाम काफी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के हिसाब से। तो कहां थे? कैलकाटा, ढाका मतलब जो अभी ढाका बोलते हैं, मुर्शिदाबाद और Patna. They were presided by three European जजेस और उनको इंडियन एडवाइजर भी प्रोवाइडेड थे एडवाइस करने के लिए। सो चार प्रोविंशियल कोर्ट्स, कैलकाटा, ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना। यहां पे हर कोर्ट में तीन यूरोपियन जजेस होते थे। They also had Indian advisers. और उसके नीचे होते थे district and city courts under the European जजेस। अब यही मैं बोल रहा था आपको, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पहले सिविल और क्रिमिनल कोर्ट होते थे। क्रिमिनल कोर्ट में जज थे पर सिविल कोर्ट का काम कलेक्टर संभालते थे, वो अलग कर दिया because collector के पास अब जुडिशियल पावर नहीं है, इसलिए अपॉइंटमेंट किसका होता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे? डिस्ट्रिक्ट जजेस का। डिस्ट्रिक्ट जजेस, क्योंकि कलेक्टर से पावर ले ली गई जुडिशरी की, इसीलिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट जजेस का अपॉइंटमेंट कॉर्नवालिस के टाइम पे हुआ था। बस इतना समझ लीजिए। आगे चलते हैं, उसके नीचे जो लोअर कोर्ट्स थी तो वहां पे इंडियन जजेस या जिनको मुंसिफ्स बोलते थे वो थे। They were appointed to all the courts at the bottom of the judicial system. ठीक है, तो सबसे नीचे ये कोर्ट्स होती थी जहां पे इंडियन जजेस या जो मुंसिफ बोलते थे वो होते थे। उसके ऊपर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जहां पे डिस्ट्रिक्ट जजों की बात थी, उसके ऊपर प्रोविंशियल कोर्ट्स, चार प्रोविंशियल कोर्ट्स, और सबसे ऊपर थी हमारी दीवानी और निजामत वाली अदालत, एक सिविल के लिए एक क्रिमिनल के लिए, जो कैलकाटा में थी। ये चार लेवल बनते थे hierarchies, very much similar, not exactly similar although to the current structure of judiciary अगर आप देखते हैं। खैर समझ गए स्ट्रक्चर। अब देखिए क्रिमिनल केसेस में मुस्लिम लॉ को थोड़ा मतलब मॉडिफाई करके फॉलो करते थे, not exactly, but Muslim law का बेस मान के they were slightly improved and followed. और सिविल केसेस में दोनों लॉ फॉलो, फॉलो होती थी, हिंदू भी और मुस्लिम भी, डिपेंडिंग कि जो इंसान जो, जो एपेलेंट है या जो लिटिगेंट है उसका रिलीजन क्या है। ठीक है, और इस तरह से बात होती थी। समझ गए बात। अब यहां ध्यान दीजिएगा, क्रिमिनल केसेस में मुस्लिम लॉ थोड़ा इंप्रूव करके यूज, और सिविल वाले केसेस में एज पर द लिटिगेंट का religion Hindu and Muslim law follow होती थी। ठीक है, अब एक बात ध्यान रखिएगा, यहां पे एक तो एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन बढ़ाने के लिए कॉर्नवालिस ने काफी अच्छे काम करे। The officials were also made answerable to the courts, तो जुडिशियरी की पावर बढ़ाई गई। दे वर इंडिपेंडेंस थी काम में, but they were answerable to the courts. ठीक है, ताकि करप्शन और उस तरह की चीजें कम हो सके। अब देखिए, जो मैं आखिरी बात बोल रहा था आपसे, कॉर्नवालिस जो थे ना, उन्होंने एक पूरा कॉम्प्रिहेंसिव कोड तैयार किया था, पूरी कॉम्प्रिहेंसिव एक डाइजेस्ट या किताब तैयार करी थी। एक कोड बेटर वर्ड रहेगा, कॉम्प्रिहेंसिव कोड किसके ऊपर?
पावर्स के, मतलब इस, इस कोड में पता है क्या था, बहुत सारे फील्ड्स थे। इस कॉम्प्रिहेंसिव कोड में उन्होंने किसकी बात करी थी, एडमिनिस्ट्रेशन की बात भी करी थी, जुडिशरी की बात भी करी थी, रेवेन्यू की बात भी करी थी, फिस्कल इश्यूज की बात भी करी थी, तो पूरा कॉम्प्रिहेंसिव था। और ये जो पूरा उन्होंने कोड बनाया था वो किस पे बेस्ड था, on the principle of Montesquieu. और ये प्रिंसिपल क्या था मॉन्टेस्क्यू का, सेपरेशन ऑफ पावर। तो जब भी हम कभी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते हैं उसमें मॉन्टेस्क्यू की थ्योरी काफी पढ़ी जाती है। सेपरेशन ऑफ पावर की बात इन्होंने कही थी, उसी के बेसिस पर कॉर्नवालिस ने कॉम्प्रिहेंसिव कोड बनाया जिसमें सब कुछ था, एडमिनिस्ट्रेटिव, फिस्कल, रेवेन्यू, जुडिशियल, सब कुछ बातें, समझ गए। और एक बात, और एक बात कही जाती है कॉर्नवालिस के लिए एक बात बहुत कॉमन है कि he was, वो एक तरह के एडमिनिस्ट्रेटर नहीं थे, he was more of a rule maker, law maker. तो बेसिकली उन्होंने थ्योरी क्रिएशन और लॉ मेकिंग ज्यादा करी है, so he was more than just administrator, ये उनके लिए बात कही जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जुडिशियल बात होगी, एडमिनिस्ट्रेटिव हमने पूरी कर ली। अब आगे आते हैं, पुलिस रिफॉर्म्स की भी काफी कोशिश करी, because जब तक समाज में अच्छा सिस्टम या फिर शांति नहीं बनी रहेगी, एफिशिएंट पुलिसिंग नहीं होगी, तब तक ट्रेड रेवेन्यू तो ग्रो कर ही नहीं सकते। ठीक है, तो ही tried to reorganise the police administration. अब यहां पर डिस्ट्रिक्ट जजेस कंट्रोल द पुलिस एंड हर डिस्ट्रिक्ट को थानों में डिवाइड करते थे। ठीक है, जो, जो पुलिस सर्कल्स होता है ना, जैसे आप भी देखते हैं ना कि भाई ये थाना क्षेत्र, वो थाना क्षेत्र, ये एक्सीडेंट इस थाना क्षेत्र में हो गया, बातें होती है ना, तो तब ये काम तब से शुरू हो गया था। ठीक है, सो पुलिस सर्कल्स होते थे जिनको हम थाना बोलते थे, एंड दे वर अंडर दरोगाज, जो दरोगा हम बोलते हैं, जो टीआई बोलते हैं ना अभी, वो तो दरोगा होते थे। तो हर जिले को थानाज में पुलिस सर्कल में डिवाइड करते थे। 20 स्क्वायर माइल के आसपास का एक एरिया होता था लगभग उसके आसपास। ठीक, अब दरोगा थे इंडियन ऑफिसर, तो दरोगा इंडियन होता था और उनको असिस्ट करने के लिए काफी कांस्टेबल्स होते थे। बट प्रॉब्लम थी, सिस्टमेटाइज करने की कोशिश काफी करी कॉर्नवालिस ने, बट उतना एफिशिएंट हो नहीं पाया, पुलिस अभी भी इफेक्टिव नहीं थी। अ, दरोगा वगैरह, मतलब देर वर करप्शन का लेवल था, एफिशिएंसी कम थी एंड, uh, थोड़ी प्रॉब्लम जनता, जनता को तो काफी प्रॉब्लम होती थी एक्चुअली। सो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म की और रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश काफी करी गई, बट वो काम बन नहीं पाया, वो इफेक्टिव नहीं हो पाई, ये सीधी सी बात थी यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये पुलिस रिफॉर्म्स की बात। अब आइए एक लास्ट रिफॉर्म की बात कर लेते हैं इनकी, और फिर उस वॉर की बात करते हैं। बस इतना ही कॉर्नवालिस के बारे में हमें जानना है। अब देखिए रेवेन्यू रिफॉर्म्स में उन्होंने एक बहुत मेजर रिफॉर्म किया था friends. He introduced permanent revenue settlement. Revenue settlement के तीन तरीके होते हैं, पता है आपको, महलवाड़ी, रैयतवारी और परमानेंट। और इन्होंने इसको जमींदारी सिस्टम भी बोलते हैं। परमानेंट सिस्टम जो था ये कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था बंगाल में। अब ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मैं एक पूरा वीडियो पहले बना चुका हूं जहां पे Permanent Settlement, रेओतवारी और महलवाड़ी तीनों डिटेल में समझाएँ कि सिस्टम कहां कहां थे, इन सिस्टम का बेसिक्स क्या था और किस किस ने इंट्रोड्यूस किया था। वो वीडियो मैं पहले बना चुका हूं, आप में से कई लोगों ने देखा होगा। आपकी कन्वीनियंस के लिए उस वाले वीडियो का लिंक मैं इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मेरी बहुत अर्नेस्ट रिक्वेस्ट है आज, इस वाले वीडियो को पूरा देखने के बाद प्लीज वो वीडियो भी जरूर देख लेना, क्योंकि अब हम कॉर्नवालिस तक पहुंच चुके हैं। ठीक, तो डिटेल में Permanent Settlement और बाकी दोनों भी समझाया मैंने आपको, प्लीज वो देखना है आपको। लिंक आपको इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पहले इसको देख लो फिर वो देखना, ठीक है। छोटा बेसिक समझ लो बस। Permanent Settlement इंट्रोड्यूस कराया था कॉर्नवालिस ने बंगाल में, फिर बाद में ये उड़ीसा बिहार एरिया में भी इसको, अ, इंप्लीमेंट करा गया था। इसमें जमींदार का डोमिनेंस होता था, मतलब कि जो भी एरिया है, जो भी, अ, कल्टिवेबल लैंड है, उसका हेड जमींदार को माना जाता था। अब यहां पे बिडिंग होती थी, छोटे टाइम के लिए, लंबे टाइम के लिए, लगभग 10 साल का टेन्योर या लीज होता था। इस टाइम को आगे और बढ़ाया भी गया। तो पहले क्या था, कम टाइम के लिए होता था, पर टाइम बढ़ाने के लिए अब इसके टाइम पे डेकेनियल बोलते हैं, 10 इयर्स का लीज होता था, बाद में बढ़ाया भी था उसको। जमींदार जिसने बेस्ट बिड दी उसको दे दिया, ठीक, और एक परसेंटेज फिक्स कर दिया, और ये परसेंटेज बढ़ाया नहीं जा सकता, ठीक, जब तक जमींदार कंपनी को वो पैसा देता रहेगा वो रहेगा, वरना उसको हटा दिया जाएगा, ठीक है। पर ये परसेंटेज काफी हाई होता था फ्रेंड्स, 89% के आसपास, तो 89% देना पड़ता था, बाकी 11% जमींदार के पास रहता था, ठीक है। और जो हमारे पीजेंट्स होते हैं, ठीक, अ, जो जिनको हम रेवत बोलते हैं, ठीक, जो खेती करते थे, उनको ओनरशिप नहीं मिली थी, उनका काम टिलर का था, they were tiller of the land, they were not the owners, ठीक है। पर यहां पर ध्यान दीजिएगा, Permanent Settlement सिस्टम में जमींदार को कमर्शियल राइट्स तो दिए कि भाई आप उसमें खेती वेती आपको बिडिंग करके लीज दे दी, पर एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल पावर जमींदार से छीन ली गई। तो उस मामले में जमींदार यहां वीक हुए। तो एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल पावर जमींदार के पास जो उनके लेवल पे, लोअर लेवल पे होती थी, वो इनसे छीन ली गई थी, ये ध्यान रखिएगा। बाकी डिटेल आप वीडियो में देखना जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ट्रेड रिफॉर्म की बहुत कोशिश करी थी कॉर्नवालिस ने। जो बोर्ड ऑफ ट्रेड होता है फ्रेंड्स, बोर्ड ऑफ ट्रेड जो 1773 में बना था, बेसिकली जो ट्रेड फंक्शंस कंपनी करती है उसे मैनेज करने के लिए बोर्ड ऑफ ट्रेड बना था 1773 में। इसमें भी काफी रिफॉर्म करे थे कॉर्नवालिस ने। For example, board of trade को एडमिनिस्ट्रेशन से इंडिपेंडेंट किया था कि भाई प्रशासनिक लोग बोर्ड ऑफ ट्रेड के फंक्शन में इंटरफियर नहीं कर सकते, ताकि बोर्ड ऑफ ट्रेड एफिशिएंटली काम कर सके। उसके साथ साथ वीवर के भले के लिए उनको फेयर रेम्यूनरेशन मिल पाए, मार्केट ठीक चल पाए, एफिशिएंसी रहे, तो ट्रेड के फील्ड में भी काफी छोटे छोटे स्टेप करे थे। किसने करे थे? कॉर्नवालिस ने। समझ के बाद चलिए, तो ये तो रिफॉर्म्स वाली बात हो गई। अब हम एक वॉर की बात करेंगे उनके टाइम पे हुई थी, फिर एक फाइनल एनालिसिस करेंगे कॉर्नवालिस का, कहानी खत्म फिर, ठीक है। चलिए, सो, आप जानते हैं फ्रेंड्स, सेकेंड वॉर जो हुई थी एंग्लो मैसूर वॉर, जिसके बाद मैंगलोर ट्रीटी हुई थी और उसमें हैदर अली हार गए थे। फिर Tipu Sultan मैसूर के हेड बने थे। अब मैंगलोर ट्रीटी जो थी, ऑल्दो मैसूर की हार हुई थी, बट उस लड़ाई में इंग्लिश या ब्रिटिशर्स की भी काफी वीकनेसेस एक्सपोज हुई थी और ट्रीटी काफी हद तक बराबर टर्म पे हुई थी, उससे Tipu Sultan की पावर बढ़ी थी क्योंकि ब्रिटिशर्स की भी काफी वीकनेसेस एक्सपोज हो गई थी। ठीक है, और Tipu Sultan अपना दुश्मन किसे मानता था? ब्रिटिश को, निजाम को और मराठा को भी। ठीक है, निजाम को भी मानता था क्योंकि उनको लगा था हैदर अली जब लड़ रहे थे, जो उनके फादर थे Tipu Sultan के फादर, तो उनको लगा कि निजाम को मदद करनी चाहिए थी और बहुत क्रिटिकल समय पर निजाम ने धोखा दिया था हैदर अली को, ऐसा Tipu Sultan मानता था। ठीक है, तो उनको तीनों से बदला लेना था Tipu Sultan को, ब्रिटिशर्स से भी, निजाम से भी और मराठा से भी। इंडियन पावर को भी वो हराना चाहते थे because उनके फादर का सपोर्ट नहीं करा गया, इसलिए हैदर अली हार गए थे। याद आया ना आपको, प्रीवियस लेक्चर में बात करी थी मैंने कन्फेडरेशन की, जिसको वॉरेन हेस्टिंग ने तोड़ दिया था, वही सब बातें। ठीक है, ये बैकग्राउंड थी। अब what were the chief cause of the war, कौन सी war? Third Anglo Mysore war या थर्ड मैसूर वॉर बोल सकते हो आप। ठीक, अब देखिए कुछ रीजन, बेसिकली तीन से चार रीजंस थे और फिर वॉर की बात कर लेंगे। देखिए यहाँ पे पहली चीज, Tipu Sultan एक काफी एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर था, उसने काफी अपने एरिया में इंटरनल रिफॉर्म्स करे थे। भाई प्रशासनिक जो भी हेड होता है, राजा होता है, वो अपने क्षेत्र में जितने रिफॉर्म्स करेगा उतना ही ग्रिप बढ़ेगी उस एरिया की और स्ट्रेंथ बढ़ेगी। उसने काफी इंटरनल रिफॉर्म्स करे थे। इन रिफॉर्म से निजाम, मराठा और ब्रिटिशर्स तीनों में एक पैनिक फैला था, उनमें डर फैला था। उसके बाद Tipu Sultan ने अपने इनवॉइस भी भेजे थे हेल्प के लिए, किससे? फ्रांस के तो दोस्त थे ही और टर्की में भी। तो फ्रांस तो दोस्त रहा है मैसूर का, चाहे हैदर अली हो या Tipu Sultan. तो फ्रांस और टर्की में Tipu Sultan ने एनवॉइस भेजे थे मदद के लिए, तो ये भी एक रीजन था वॉर शुरू होने का। उसके बाद Tipu Sultan also expanded his territory in the neighbourhood. For example, example देख लीजिए, राजा ऑफ ट्रावणकोर, इनको हरा के इनका एरिया ऑक्यूपाई करा था और ट्रावनकोर के जो राजा थे वो ब्रिटिश के दोस्त थे, they were ally of British, इनको हरा के उनका एरिया ऑक्यूपाई किया था Tipu Sultan ने, तो ये भी रीजन था। और एक लास्ट रीजन, 1789 में ब्रिटिश ने, ब्रिटिशर्स ने एक ट्राई पार्टी एग्रीमेंट किया था, तीन पार्टी का एग्रीमेंट, जिसमें एक ब्रिटिशर्स थे, फिर निजाम थे और मराठा थे। किसके खिलाफ? Tipu Sultan के खिलाफ। तो एक ट्राई पार्टी एग्रीमेंट जिसमें ब्रिटिशर्स थे, निजाम थे और मराठा थे, किसके खिलाफ एग्रीमेंट होता? Tipu Sultan के खिलाफ। तो ये बैकग्राउंड थी, पूरा स्टेज सेट हो चुकी थी लड़ाई के लिए और यहाँ पे लड़ाई होने वाली थी। ठीक है, तो this was the background and the situation for the war. War exactly कैसे, उसमें आपको जाने की जरूरत नहीं, थोड़ी एक दो बातें मैं बता दूँगा आपको, ट्रीटी जरूरी होगी। ठीक है, चलो भाई देख लो, जस्ट थोड़ा फोटो बड़ा कर दें। ये, ये वॉर लास्ट पार्ट है, इसके बाद कहानी खत्म कॉर्नवालिस की। चलिए, वॉर ब्रोकआउट होती है मई 1790 में। ये वॉर फेजेस में होती है। फॉर एग्जाम्पल तीन फेज में हुई थी, पहला फेज, दूसरा फेज और तीसरा फेज।
पहले फ़ेज़ में जो मद्रास प्रेसिडेंसी गवर्नर थे, मेडोज नाम था इनका, मेडोज, ये ब्रिटिश फोर्स लेके आए थे Tipu Sultan के खिलाफ और Tipu Sultan ने इनको हरा दिया था। तो पहले फ़ेज़ में ब्रिटिशर्स जो मेडोज के अंडर आए थे, मेडोज कहाँ से थे? मद्रास प्रेसिडेंसी से, ये हार गए थे, ठीक है। उसके बाद दिसंबर 1790 के आसपास कॉर्नवॉलिस ने पूरा ज़िम्मेदारी संभाली आर्मी की, अपनी सेना की, और कॉर्नवॉलिस की एंट्री यहाँ पे होती है दिसंबर 1790 के आसपास। उन्होंने खुद संभाला पूरा कंट्रोल और बेसिकली वेल्लोर की तरफ़ से इन्होंने अटैक करना शुरू किया था, अप्रोच करना शुरू किया था और उन्होंने बैंगलोर ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक। तो अंडर कॉर्नवॉलिस ब्रिटिश फोर्सेस ने बैंगलोर ऑक्यूपाई कर लिया था, पर बहुत टैक्टिकली Tipu Sultan लड़े थे और मैसूर ये ऑक्यूपाई नहीं कर पाए थे। समझ के बाद तो बैंगलोर तक पहुँच गया, ऑक्यूपाई भी कर लिया, पर कॉर्नवॉलिस जीत नहीं पाए थे। बहुत टैक्टिकली Tipu Sultan ने फाइट बैक किया था और यहाँ पर भी थोड़ा झटका लगा था ब्रिटिश फोर्सेस को। पर थर्ड फ़ेज़ में बहुत सही समय पर मराठास की तरफ़ से इनको हेल्प पहुँची, रिसोर्सेज पहुँचे ब्रिटिश फोर्सेस को, तो वो दोबारा अपनी पोजीशन को रीगेन कर पाए और थर्ड फ़ेज़ में दोबारा अटैक कर पाए और इस कारण से जो थर्ड फ़ेज़ था उसमें ब्रिटिशर्स Tipu Sultan को हरा देते हैं। तो दो फ़ेज़ तक Tipu Sultan की डोमिनेंस रही, पर सही समय पर मराठा से हेल्प आने के कारण थर्ड फ़ेज़ में ब्रिटिश काफ़ी स्ट्रांगली कम बैक करते हैं और Tipu Sultan को हरा देते हैं, ठीक है। तो ये थर्ड फ़ेज़ की बात थी। So English forces finally third phase के बाद English forces occupied the hill fort near Srirangapatnam which was the main fort of Tipu Sultan, ठीक है। और ये बात है फरवरी 1792 की, ठीक है। तो तीसरे फ़ेज़ में उनको जीत मिली। Friends, I have never been to this area, I have been to Bangalore but not to this area Srirangapatnam. आप इस फोर्ट में गए हैं क्या? I am very sure कि ये फोर्ट होगा अभी और काफी अच्छी history अटैच्ड होगी वहाँ से। आप इसको गए हैं घूमने तो मुझे बताइएगा, ठीक है। खैर समझ के बाद तो थर्ड फ़ेज़ के बाद श्रीरंगपट्टनम जो मेन फोर्ट था Tipu Sultan का, उसको ब्रिटिशर्स ने ऑक्यूपाई कर लिया और Tipu Sultan हार गए। और फिर होती है treaty of Srirangapatnam. So third Anglo Mysore war की ट्रीटी का नाम क्या है फ्रेंड्स? श्रीरंगपट्टनम। इस ट्रीटी का नाम याद रखना। उसके टर्म्स देख लीजिए। Tipu Sultan had to give up half of his dominion, उनको अपना आधा एरिया गिव अप करना पड़ा, वॉर इंडेमनिटी देना पड़ा लगभग दो करोड़ रुपए के आसपास, एक पेनल्टी जो हारने वाले पर लगाई जाती है, वॉर इंडेमनिटी। Tipu Sultan के जो तीन बेटे थे उसमें से दो को हॉस्टेज बनाया था ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। ये पूरी कहानियाँ थी। हाँ, प्रिजनर्स ऑफ वॉर जो थे उनको एक्सचेंज कर लिया गया था, ठीक है। सो बेसिकली Tipu Sultan को अपना आधा एरिया देना पड़ा, हैवी वॉर इंडेमनिटी लगी यहाँ पे और तीन में से दो बेटों को हॉस्टेज बनाया ब्रिटिशर्स ने। And this was a very important war with respect to South India, क्योंकि अब ब्रिटिशर्स का एक काफी प्रोमिनेंट पोजीशन साउथ इंडिया में बन गई थी, उन्होंने Tipu Sultan को हरा दिया था और ब्रिटिशर्स ने काफी एरिया ऑक्यूपाई करे। फिर They occupied very large territories in South India, for example Malabar coast के आसपास, और बहुत सारी और जगह भी उन्होंने ऑक्यूपाई किया। सो ब्रिटिशर्स की डोमिनेंस जो साउथ इंडिया में बढ़ी, उसके लिए एक बहुत लैंडमार्क वॉर थी third Anglo Mysore war. But एक बात और कही जाती है कि इस वॉर में Tipu Sultan हारे जरूर थे, मतलब ऑफिशियली वॉर में हारे थे, बट ही केम बैक, मतलब उनकी हिम्मत नहीं खत्म हुई थी, मतलब उनकी हिम्मत थी अभी भी, और उन्होंने कम बैक किया बाद में स्ट्रांगली। कैसे हम आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है, आने वाले कुछ ईयर्स में डेवलपमेंट में जो होंगे, ठीक है। तो हारे जरूर थे, बट ये इंसान कम बैक करेगा, समझ गए फ्रेंड्स। तो ये कहानी थी कॉर्नवालिस की। अब यहां पे फ्रेंड्स हमने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की बात करी, जुडिशियल रिफॉर्म की बात करी, ट्रेड रेवेन्यू रिफॉर्म्स की बात करी, और हमने इस वॉर की बात करी। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूं आपसे कॉर्नवालिस की, आप कैसे एनालाइज करोगे? Yes, he was a great person, administrator, उन्होंने हर फील्ड में काफी रिफॉर्म्स करने चाहे, ठीक है, सेपरेशन ऑफ पावर की फील्ड में, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की फील्ड में, he was the father of civil services, merit लाना, सैलरी बढ़ाना, करप्शन कम करना, जुडिशरी को रीऑर्गेनाइज करना, पुलिस को रीऑर्गेनाइज करना, काफी ट्रेड रिफॉर्म, तो काफी काम करे इन्होंने, एंड अच्छा कंट्रीब्यूशन इनका रहा इस पूरे ड्यूरेशन में, ठीक है फ्रेंड्स। और एक जरूरी बात, Tipu Sultan वाले खतरे को भी इन्होंने हटाया, क्योंकि ही वाज वेरी स्ट्रांग। उस खतरे को सही समय पर समझ के अच्छा अलायंस बना के बाकी इंडियन पावर्स, मराठा और निजाम के साथ Tipu Sultan को हराना भी it was one of the great contributions of Lord Cornwallis. समझ गए बात? तो ये पूरी कहानी थी, आई थिंक क्लियर होगी आपको। अब दो बातें बता दूं मैं आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, जो मैं वीडियो की बात कर रहा हूं, जो Permanent Settlement की बात मैंने करी है, उसका वीडियो जरूर देखना प्लीज। उसका लिंक अभी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, क्योंकि इससे जुड़ा हुआ है, उसको मिस मत करना। भाई मैं सेम कंटेंट दोबारा नहीं बनाऊंगा, वो पहले बना चुका हूं, तो आप उसको देख लीजिएगा, आप कनेक्ट कर पाओगे आप। और उसके साथ साथ कॉर्नवालिस के बाद जॉन शोर आए थे friends, John Shore, J O H N, John Shore. So Shore was the next governor general of Bengal. ये 1793 से 98 के बीच में रहे थे, पर इनके ड्यूरेशन में कुछ भी खास ऐसा इवेंटफुल नहीं हुआ था, इसलिए इनकी ज्यादा बात नहीं होती। और शोर के बाद एंट्री होती है वेलेस्ले की, और वेलेस्ले एक बहुत बेहतरीन सिस्टम ब्रिटिशर्स के लिए लेके आए थे, जिससे बहुत सवाल बनते हैं, ठीक है, जिसकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वेलेस्ले, बहुत सवाल बनते हैं, one of the most important governor generals for the objective examination history में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में वेलेस्ले की बात करेंगे, उनकी पूरी कहानी करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो होपफुली कंटेंट पसंद आएगा, कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स लाइक जरूर करना, कमेंट पसंद आ रहा, पूरा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो कमेंट जरूर करा करो फ्रेंड्स, आपके कमेंट्स बहुत इंकरेजमेंट देते हैं, एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो कल मुलाकात होगी वेलेस्ले के साथ। Thank you, have a nice day.